एक गाव में दो मित्र नकुल और सोहन रहते थे नकुल बहुत धार्मिक था और भगवान को बहुत मानता था जबकि सोहन बहुत मेहनती थी एक बार दोनोंने मिलकर एक बीगा जमीन खरी दी जिससे वो बहुत फसल उगा कर अपना घर बनाना चाहते थे सोहन तो खेत में बहुत मेहनत करता लेकिन नकुल कुछ काम नहीं करता बलकि मंदिर में जाकर भगवान से अच्छी फसल के लिए प्रार्थना करता था इसी तरह समय बीटता गया कुछ समय बाद खेत की फसल पक कर तयार हो गई जिसको दोनोंने बजार ले जाकर बेच दिया और उनको अच्छा पैसा मिला घर आकर सोहन ने नकुल को कहा कि इस धन का जादा हिस्सा मुझे मिलेगा क्योंकि मैंने खेत में जादा मेहनत की है यह बात सुनकर नकुल बोला नहीं धन का तुमसे ज्यादा हिस्सा मुझे मिलना चाहिए क्योंकि मैंने भगवान से इसकी प्रार्थना की तभी हमको अच्छी फसल हुई भगवान के बिना कुछ संभव नहीं है जब वो दोनों इस बात को आपस में नहीं सुलजा सके तो धन के बोटवारे के लिए दोनों गाउं के मुखिया के पास पहुँचे मुखिया ने दोनों की सारी बात सुनकर उन दोनों को एक एक बोरा चावल का दिया जिसमें कंकर मिले हुए थे मुखिया ने कहा कि कल सुबह तक तुम दोनों को इस में से चावल और कंकर अलग करके लाने हैं तब में निरनय करूंगा की इस धन का ज़्यादा हिस्सा किसको मिलना चाहिए दोनों चावल की बोरी लेकर अपने घर चले गए सोहन ने रात भर जाक कर चावल और कंकर को अलग किया लेकिन नकुल चावल की बोरी को लेकर मंदर में गया और भगवान से चावल में से कंकर अलग करने की प्रार्थना की अगले दिन सुबह सोहन जितने चावल और कंकर अलग कर सका उसको ले जाकर मुखिया के पास गया जिसे देखकर मुखिया खुश हुआ नकुल वैसी की वैसी बोरी को ले जाकर मुखिया के पास गया मुखिया ने नकुल को कहा कि दिखाओ तुमने कितने चावल साफ किये है नकुल ने कहा कि मुझे भगवान पर पूरा भरोसा है कि सारे चावल साफ हो गए होंगे जब बोरी को खोला गया तो चावल और कंकर वैसे के वैसे ही थे समीनदार ने नकुल को कहा कि भगवान भी तब ही सहायता करते है जब तुम मेहनत करते हो समीनदार ने धन का जादा हिस्सा सोहन को दिया इसके बाद नकुल भी सोहन की तरह खेत में मेहनत करने लगा और अपकी बारून की फसल पहले से भी अच्छी हुई इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें कभी भी भगवान के भरोसे नहीं बैठना चाहिए हमें सफलता प्राप्त करने के लिए मेहनत करनी चाहिए